हेलो दोस्तों, मैं निखिल आपका स्वागत करता हूं। तो चलिए आज की न्यूज़ स्टार्ट करते हैं। दोस्तों पहली खबर यहाँ पे निकल के आ रही है Acko से रिलेटेड। Acko कंपनी के बारे में आप जानते ही होंगे, ये जो कंपनी है ये इंश्योरेंस सेल करने का काम करती है। दोस्तों इन्हें अभी रिसेंटली ट्रेडमार्क से रिलेटेड एक इशू हो गया है चाइना के अंदर। चाइना में एक कंपनी है जो कि सेम नाम से यानी Acko के नाम से एक ट्रेडमार्क रजिस्टर करवाना चाहती है। दोस्तों इसके अगेंस्ट में जब Acko ने बोला कि ये ट्रेडमार्क जो है वो इंडिया में हमारे पास ऑलरेडी है, तो उनके इस क्लेम को चाइना के जो अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। Acko यहाँ पर चाह रही है कि इंडियन गवर्नमेंट इस मैटर में इंटरवीन करके इस मैटर को जल्द से सॉल्व कर ले। नेक्स्ट न्यूज़ है दोस्तों यहाँ पे हीरो मोटोकॉर्प 124 करोड़ रुपीस इन्वेस्ट करके एथर के अंदर 2.2% का एडिशनल स्टैक बाय करने जा रही है। और दोस्तों ये जो डील होगी ये सेकेंडरी डील के अंदर ये पूरा जो प्रोसेस है, ये जो पूरी जो बाइंग है ये की जाएगी। नेक्स्ट न्यूज़ है दोस्तों यहाँ पे Simpl जो कि एक स्टार्टअप है, उन्होंने अपने यहाँ पे सेकंड राउंड का ले ऑफ अनाउंस कर दिया है। दोस्तों कंपनी जो है वो 25 के मिड तक प्रॉफिटेबिलिटी अचीव करना चाह रही है, इसलिए अभी ये ले ऑफ अनाउंस किया गया है कंपनी की तरफ से। डिफरेंट सेक्टर से कंपनी में 30 एम्प्लॉयज़ को निकाला जाएगा। कंपनी यहाँ पर अपने खर्चों को कम करके प्रॉफिटेबल होना चाह रही है, इसीलिए उन्होंने अभी सेकंड राउंड का ले ऑफ जो है वो इनिशिएट कर रखा है। नेक्स्ट न्यूज़ है दोस्तों Nazara टेक्नोलॉजीज़ के शेयर्स जो है उनमें 16% का उछाल देखा गया। एक्चुअल में दोस्तों स्पोर्ट्स कीड़ा ने यूएस की एक entertainment न्यूज़ साइट है सोप सेंट्रल, उसे 1.4 मिलियन डॉलर में परचेस किया था। अगर इंडियन रुपीस की बात की जाए तो ये डील 11.6 करोड़ रुपीस में हुई है। एक्चुअल में दोस्तों स्पोर्ट्स कीड़ा जो साइट है और ये Nazara टेक्नोलॉजीज़ के एक सब्सिडरी है, उसी का एक पार्ट है। तो इन्होंने यहाँ पे ये जो साइट है ये खरीदी, तो इसी के तहत जो Nazara टेक्नोलॉजीज़ के शेयर्स हैं उनमें ये उछाल दिखाई दिया था। नेक्स्ट न्यूज़ है दोस्तों यहाँ पे इंश्योरेंस देखो BankSathi में मेजोरिटी ऑफ स्टेक खरीदने जा रही है। दोस्तों BankSathi के बारे में आपको बता दूं, ये जो स्टार्टअप है ये क्रेडिट कार्ड्स और पर्सनल लोन में डील करता है। तो इसको अभी इंश्योरेंस देखो पूरा खरीदने जा रही है, मतलब इनके पास में कंट्रोलिंग स्टेक होगा BankSathi का। फाइनल स्टेज में ये बातचीत चल रही है, जल्दी न्यूज़ आ जाएगी एक्विजिशन की आपके सामने। नेक्स्ट न्यूज़ है दोस्तों यहाँ पे यूएस की कंपनी Stripe जो कि पेमेंट गेटवे प्रोवाइड करवाने का काम करती है, वह इंडिया में इनवाइट ओनली मोड पर चली गई है। यानी कि अगर किसी बंदे को Stripe वाला गेटवे चाहिए तो डायरेक्टली इनकी साइट पर जाकर नहीं ले पाएगा, उससे पहले इनवाइट वाला जो इनका सिस्टम है उस पर जाकर रिक्वेस्ट डालनी पड़ेगी, उसी के बाद में उसको गेटवे मिल पाएगा। एक्चुअल में ये ऐसा उन्होंने इसलिए किया है क्योंकि इंडिया में जो केवाईसी है कुछ जो नॉर्म्स हैं वो इनको थोड़े से कठिन लगे, थोड़े से डिफ़िकल्ट लगे, तो इससे इनके लिए ये पॉसिबल नहीं हो पा रहा कि किसी भी कंपनी को, किसी भी इंडिविजुअल को ये क्विक लॉन्च दे पाएँ कि कोई भी बंदा इनकी साइट पे जा रहा है, रजिस्टर कर रहा है खुद को और डायरेक्टली वो बस Stripe को यूज़ करना स्टार्ट कर दे, तो ऐसा नहीं होगा। नेक्स्ट न्यूज़ दोस्तों Byju's के बारे में है। Byju's अभी जो सेल्स टीम में नई हायरिंग कर रहा है उनकी जो सैलरी है वो 90% तक कम कर दी गई है। यानी कि जो पहले हायरिंग होती थी उनके कंपैरिजन में अभी जो हायरिंग की जा रही है उन्हें 90% कम सैलरी ऑफर की जा रही है। नेक्स्ट न्यूज़ है दोस्तों यहाँ पे बिग बास्केट की अपनी सिस्टर कंपनी क्रोमा के साथ में पार्टनरशिप के लिए बातचीत चल रही है। सिस्टर कंपनी मैंने इसलिए कहा क्योंकि दोनों कंपनियों में टाटा का स्टेक है, इसलिए दोनों सिस्टर कंपनीज हुई।
दोस्तों बिग बास्केट यहाँ पे चाह रहा है कि जो इनका क्विक कॉमर्स का सेगमेंट है उसमें इलेक्ट्रॉनिक्स को भी इंक्लूड किया जाए। कि दोस्तों अदर जो कंपनीज है जैसे Blinkit है तो वो इलेक्ट्रॉनिक्स को इंक्लूड करने लग गया है, तो ये भी सोच रहे होंगे कि इलेक्ट्रॉनिक्स को इंक्लूड किया जाए और इन्हें जब अपनी सिस्टर कंपनी से इलेक्ट्रॉनिक का सामान मिल सकता है तो उन्हीं से अभी ये बातचीत कर रहे हैं। ये चाह रहे हैं कि क्रोमा जो है वो इलेक्ट्रॉनिक का सामान इन्हें क्विक कॉमर्स के लिए प्रोवाइड करवाए और ये डिलीवर कर दे। तो अभी बातचीत चल रही है, फाइनल चीज़ें जब हो जाएंगी, मुझे लगता है कि फाइनल चीज़ें हो जाएंगी क्योंकि दोनों एक ही मतलब टाटा की ओनरशिप वाली कंपनीज़ हैं, तो इसे होने में मुझे लगता नहीं है कोई दिक्कत आएगी। तो ये चीज़ होने के बाद में बिग बास्केट इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान भी डिलीवर करने लग जाएगा और क्रोमा के पास में तो हर चीज़ मिल जाती है, तो इनको सोर्सिंग करने में भी काम कहीं पे दिक्कत नहीं आने वाली। तो ये चीज़ बहुत ईजिली हो जाएगी और फिर आप बिग बास्केट से इलेक्ट्रॉनिक का सामान भी आप ऑर्डर कर पाएंगे और वो भी क्विक कॉमर्स के थ्रू बहुत जल्दी आपके पास में पहुंच जाएगा। नेक्स्ट न्यूज़ है दोस्तों यहाँ पे डिज्नी प्लस हॉटस्टार ने शेयर चैट और मोज के साथ में यहाँ पे पार्टनरशिप की है। एक्चुअली में दोस्तों ये जो पार्टनरशिप है ये ICC men's T twenty world cup के लिए की गई है। दोस्तों इन दोनों ऐप्स के साथ में जो मैच के इंपॉर्टेंट क्लिप्स होती हैं वो शेयर की जाएंगी, जैसे कि किसी ने सिक्स मार दिया, विकेट हुआ कोई, किसी ने चौका मारा और कुछ इंपॉर्टेंट की मोमेंट्स होते हैं वो शेयर की जाएंगे। तो इस टाइप की जो क्लिप शेयर करके एक नए टाइप के ऑडियंस को अट्रैक्ट किया जाएगा मैच की तरफ। अगर वो पूरा मैच नहीं देख रहे तो उनके साथ में छोटी क्लिप शेयर की जाएंगी, जिससे दोस्तों इन दोनों ऐप्स को भी फ़ायदा है और डिज्नी प्लस हॉटस्टार को भी इससे फ़ायदा है। नेक्स्ट न्यूज़ है दोस्तों यहाँ पे RBI की जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है उनकी अभी मीटिंग हुई थी और कमेटी ने ये डिसाइड किया कि जो Repo Rate है उसे सेम रखा जाएगा, यानी कि 6.5% ही रखा जाएगा। नेक्स्ट न्यूज़ है दोस्तों यहाँ पर एप्पल ने पासवर्ड मैनेज करने के लिए अपनी खुद के डेडिकेटेड ऐप बनाने का डिसाइड किया है। ये जो ऐप होगी ये स्पेसिफिकली आईफोन और मैक के लिए बनाई जाएगी और इस ऐप का नाम जो होगा वो पासवर्ड्स होगा। तो बहुत ही सिंपल नाम भी है इसका। और दोस्तों बताया जा रहा है कि एप्पल के जो वर्ल्ड वाइड डेवलपर कॉन्फ्रेंस हो रही है उसमें इसे अनाउंस किया जाएगा। नेक्स्ट न्यूज़ आ रही है दोस्तों eBay 17 अगस्त 2024 के बाद से अमेरिकन एक्सप्रेस के कार्ड को एक्सेप्ट करना बंद कर देगा। एक्चुअल में कंपनी की तरफ से बताया जा रहा है कि इन कार्ड की जो फी होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, इस वजह से ये जो कार्ड है आप eBay पर नहीं चल पाएंगे। नेक्स्ट न्यूज़ आ रही है दोस्तों यहाँ पे साइंटिस्ट AI का यूज़ करके एनिमल जिस तरीके से कम्युनिकेट करते हैं उसे डिकोड करने की कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों एक यूनिवर्सिटी है उसमें ये पूरा प्रोग्राम चल रहा है, पूरा रिसर्च चल रहा है, तो इनको काफ़ी हद तक सफलता मिल भी गई है। तो आने वाले टाइम पे हो सकता है कि आप AI की मदद से कोई जानवर क्या बोल रहा है ये समझ पाए, मतलब सोचो कितना इंटरेस्टिंग होगा। तो अभी के लिए मैं बताऊं तो इन्होंने एक डॉग के ऊपर ये रिसर्च किया था, तो उसको जो बाग करता है मतलब जो भौंकता है तो उसके अकॉर्डिंग वो पता लगाने की कोशिश कर रहे थे कि ये जो कुत्ता है ये खुश है या फिर इसने एंगर में भौंका ही है। तो और इसकी मदद से उसकी एज और डिफरेंट टाइप के जो उसके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो भी पता लगाने की कोशिश की जा रही है यहाँ पर। तो ये रिसर्च जो है वो बहुत ही बढ़िया होने वाला है। अगर इस तरीके से AI का यूज़ करके जानवरों के बारे में ये चीज़ें पता लग पाती हैं। तो दोस्तों मतलब बहुत नेक्स्ट लेवल की चीज़ होने वाली है। नेक्स्ट न्यूज़ है दोस्तों यहाँ पर टीसीएस ने अपना जनरेटिव AI का प्लेटफॉर्म विजडम नेक्स्ट लॉन्च किया है। दोस्तों यहाँ पर जो डिफरेंट टाइप की जनरेटिव AI टेक्नोलॉजीज़ है उसको एक प्लेटफॉर्म पर लाया गया है ताकि लोगों को जो डिफरेंट डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ होती हैं उन्हें यूज़ करने में परेशानी ना हो, एक ही जगह पर सब टाइप की टेक्नोलॉजीज़ मिल जाएँ जिससे कि उन्हें यूज़ करना आसान हो जाए। नेक्स्ट न्यूज़ आ रही है दोस्तों यहाँ पर नेटफ्लिक्स, गूगल और अमेजोन की जैसा अपना एड सर्वर बनाने जा रहा है। दोस्तों इनके पास में अब खुद का एडवर्टाइजमेंट technology प्लेटफॉर्म होगा। दोस्तों जो नेटफ्लिक्स है उसने अभी थोड़े टाइम पहले ही, मतलब एक डेढ़ साल पहले एडवर्टाइजमेंट business में एंटर किया था। उसमें उसके बाद में उन्होंने बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी देखी होगी और फिर अब ये यहाँ पे खुद के एड सर्वर लॉन्च करने जा रहे हैं। गूगल और अमेजन, कोमकास्ट ये पहले से अपने एड सर्वर रन करते हैं। अब नेटफ्लिक्स के पास में भी खुद का एडवर्टीजमेंट प्लेटफॉर्म हो जाएगा, तो इसकी जो एड पे कंट्रोलिंग है वो बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। इसके पास में तकरीबन 270 मिलियन सब्सक्राइबर बताए जाते हैं। तो दोस्तों अगर इतने बड़े यूज़र बेस को अगर आप एडवर्टीज़ कर पा रहे हो अपने प्रोडक्ट या सर्विसेज को, तो इससे बहुत बड़ा फायदा होगा एडवर्टाइजर को भी और नेटफ्लिक्स को भी। नेक्स्ट न्यूज़ है दोस्तों यहाँ पे IT company Wipro के शेयर बढ़ते हुए दिखाई दिए। एक्चुअल में इन्हें यूएस की कंपनी है कम्युनिकेशन की, उनकी तरफ से 500 मिलियन डॉलर की एक डील मिली है। उसके बाद में दोस्तों एक ग्रोथ देखी गई। अभी ये कौन सी कंपनी है ये विप्रो ने डिस्क्लोज नहीं किया है, लेकिन दोस्तों ये डील मिलने की खबर ही थी जिसके बाद में जो इनके शेयर है वो पॉजिटिव ट्रेंड करते हुए दिखाई दिए। नेक्स्ट न्यूज़ है दोस्तों यहाँ पे NCLT ने एयर इंडिया विस्तारा के मर्जर को अप्रूव कर दिया है। दोस्तों इस अप्रूवल के बाद में ये जो एयरलाइन है ये दुनिया की लार्जेस्ट एयरलाइन ग्रुप में से एक हो जाएगी। दोस्तों एयर इंडिया विस्तारा का मर्जर काफ़ी टाइम पहले स्टार्ट हुआ था, अभी इसे जाके NCLT की तरफ से अप्रूवल मिला है। अब बताना चाहूँगा जो विस्तारा है उसमें इसकी पार्टनरशिप 25.1% होगी और जो बाकी का स्टेक है वो टाटा ग्रुप के पास में रहेगा। नेक्स्ट न्यूज़ है दोस्तों HSBC ने Byju's का वैल्यूएशन जीरो कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, एक डच कंपनी ने इन्वेस्ट किया था Byju's में, तो उसके जो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू है वो HSBC ने अब ज़ीरो बताई है। 10% स्टैक के लिए दोस्तों उस कंपनी की तरफ से ये इन्वेस्टमेंट हुआ था और जब HSBC ने अब इसका एनालिसिस किया कि उसका वैल्यूएशन कितना होना चाहिए जो इन्वेस्टमेंट हुआ था, और दोस्तों इन्वेस्टमेंट भी बहुत बड़ा था, ये 500 मिलियन डॉलर इन्वेस्ट किए गए थे और उसे अब ये जीरो बताया जा रहा है। तो आप सोच सकते हैं कि Byju's की क्या हालत है। नेक्स्ट न्यूज़ आ रही है दोस्तों यहाँ पे एचपी ह्यूमन AI को वन बिलियन डॉलर में एक्वायर कर सकता है, ऐसी खबरें आ रही हैं दोस्तों। लेकिन ह्यूमन AI का जो प्रोडक्ट है उसके बारे में बहुत नेगेटिव फीडबैक आ रहे हैं, तो मुझे पता नहीं है क्यों खरीदना चाह रहे हैं यहाँ पर। दोस्तों गूगल मैप्स पर प्राइवेसी से रिलेटेड एक बहुत बड़ा अपडेट आया है। गूगल ने बोला है कि वो अपने क्लाउड पर यूज़र की लोकेशन हिस्ट्री से रिलेटेड कोई भी डेटा सेव नहीं रखेगा, जो भी डेटा होगा लोकेशन से रिलेटेड वो यूज़र के डिवाइस पर ही सेव किया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत बड़ा अपडेट है। कभी पहले आपको लगता था कि गूगल आपके आपने कहाँ कहाँ गए वो बता देता था, अब आपके डिवाइस पर डेटा रहेगा, आपको टेंशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। डेटा लीक भी हो जाता है वो किसी के साथ में शेयर नहीं होगा, आपके डिवाइस पे ही रहेगा। नेक्स्ट न्यूज़ है दोस्तों यहाँ पे डकडकगो जो कि एक सर्च इंजन है, आप इस पर जाकर चैट जीपीटी, क्लाउड और मेटा AI को फ्री में यूज़ कर पाएंगे।
दोस्तों आ, ये जो सर्च इंजन है ये फ्री में इनको एक्सेस करने दे रहा है, तो अगर आप चाहते हैं इन सर्विसेज को यूज़ करना, इन एल एल एम्स को यूज़ करना, तो आप डक डक गो पे जाकर कर सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट न्यूज़ यहाँ पे निकल के आ रही है, एप्पल ने अपने आईफोन और एप्पल वॉच के वारंटी में बड़े चेंजेस किए हैं। अगर इन दोनों प्रोडक्ट्स में आपके सिंगल हेयरलाइन क्रैक हैं तो वो जो स्टैंडर्ड वारंटी आती है उसमें इंक्लूड नहीं किए जाएंगे, आपको अपनी पॉकेट से उन्हें ठीक कराना पड़ेगा। तो ये बहुत बड़ा चेंज है दोस्तों। सिंगल हेयरलाइन क्रैक होने पर आपको वारंटी नहीं मिलेगी, वापस बता रहा हूँ, आपको अपनी पॉकेट से ही खर्च करना पड़ेगा, उसे पॉकेट से ही खर्च करके सही कराना पड़ेगा। और जितने भी इनके सर्विस सेंटर होते हैं उनको भी सर्कुलर भेज दिया गया है, ये नोटिफिकेशन भेज दिया गया है कि जिन भी डिवाइसेस पे आईफोन और एप्पल वॉच पर ये सिंगल हेयरलाइन क्रैक हैं तो उन्हें आप अगर सही कर रहे हैं तो यूज़र से आप चार्ज करिए उसका। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।